हाई आव्रीवान वेलकम बैक टू माई चैनल आज की जो वीडियो है वो सीटेट साइन्स कंटेंट के बारे में है और यह कंप्लीट मैरेथन होगी आपके लिए एक बार इसको एक्जाम से पहले जरूर पूरी देख लें ठीक है het यह एक सिंस्पल है लेकिन जैसे ही हम जो हमारा अमान्ट ओफ फूर्ड है अगर उसको हम अच्छे से चबा के नहीं खाते तो यह ऐसे-ऐसे प्रोसेस भी करती है मतलब यह according to our जितना type of portion हम फूड लेते हैं उसके according food हमारा पास हो जाता है ओसी फगस के बाद हमारा फूड जाता है stomach में stomach के बाद यह divide हो जाता है liver pancreas में और उसके बाद यह जाता small intestine में और large intestine के बाद यह drain out हो जाता हमारी body से फिर आता है nutrition nutrition mainly क्या भई जो different organism है अलग लग तरिके की जो परकार की जी जन्तु है organism है उनका different nutrition process होता है भई it depend on the source of carbon from where the food is taken वो depend करता है कि food जो source of carbon हो कहां से लिया गया है ingestion intake of food material into simple one फिर इसको breakdown करना digestion होता है absorption movement of digested होती है और फिर इसका utilization करना assimilation होता है फिर addition removal हो जाता है अब हम nutrition देखेंगे human beings में human beings में क्या है भई nutrition हम mouth के intake of food जो food करते हैं फिर second process के आता है हम हमने दातों से उसको चबाते हैं छोटा चुटी टुक उसको लबएक grind कर देते हैं ताकि हम अच्छे से उसको निगल पाए फिर इसको रोल करते हैं by help of tongue और उसको testing में भी हमारे क्या है टंग में और टेस्ट बढ़ होती है अगर क्योशन आ भी जाए तो जो हमारी टेस्ट बढ़ पाई जाते हैं वो टंग में होती है और यह help करती है आपको pushing down your food to the stomach और यह हमारे mouth में क्या होती है भी slavery glands होती है जो की help करती है mucous secret हो जाता है इसमें ठीक है जो की help करती है starch को convert में सुगर में convert करने के लिए फिर आता है osifagus जो की मैंने बताया था वो क्या है mouth से stomach की तरफ आपका food लेके जाती है और paristatical moments होती है जिसका अलब है contraction और expansion होता रहता है osifagus में stomach में क्या होता है गेस्ट्रिक ग्लैंस होती है जो gastric juice secret करती है अब gastric juice भी क्या है पैपसीन है HCL है म्यूकस है म्यूकस तो क्या भी protect करता है हमारे बहार की जो भी ऐसे चीज़े जैसे HCL का ज्यादा हो जाता है तो म्यूकस एक लेयर होती है जो कि हमारी बहार तक skin में कोई भी infected होने से हमें protect करती है इस टाइप से ठीक है ज्यादा में कुबाय आदे नहीं है make medium acidic HCL make medium acidic बना देता है और enzymes क्या करते है पैपसिन ब्रेकडाउन करते हैं इंटु protein फिर आती है small intestine small intestine क्या है भई इंटेस्टाइल enzyme होते हैं इसमें जो convert हो जाते हैं carbohydrate में पैट्स में और protein में जो convert कर देते हैं अलग-अलग फिर आता है जो मैंने बताया था लीवर और pancreas दो पार्ट है तो pancreas में pancreatic juice secret होता है और लीवर में bile juice होता है और stored in gall blood और यह question आपका बन सकता है याद करना help in amplification of fats अकर आ जाए कि amplification of fats में क्या होता है bile juice करता है help फिर small intestine really जो help करेगी absorption of food into blood वीली एक ऐसी है जो help करती है food का absorption blood में होने में finger like projection होता है यह large intestine क्या है and absorb food ठीक है और यह क्या कर लेती है large intestine से water तो absorb हो जाता है food से और waste material फिर drain out हो जाता है एक question यह बन सकता है large intestine होती है वह wider होती है भई टीक है large basic है लेकिन वह स्रफ wider है वह चोड़ी है लेकिन वह छोटी होती है then small intestine small intestine भई वैसे तो wider नहीं होती वह पतली होती है लेकिन वह long होती है ऐसे-ऐसे form में होती है और ये इस टाइब से होती है वो थोड़ा सा लंब में और ये छोटी होती है यापर अब आता है light ये physics का topic है भई light क्या है light परकास है जिससे हम देखते हैं हमें vision मिलता है देखने के लिए और phenomena क्या है light का जैसे image formation होना एक question हमेशा मिलता है एक का दो भी मिल जाए light वाले चैप्टर से तो इससे अच्छे से कर ले रहा twinkling of star, beautiful color of rainbow, bending of light by medium zone ये क्या है फिनोमिना है अब पता है आपको ये incident ray है और फिर ये reflected ray है इससे हम एक perpendicular draw कर लेते हैं नॉर्मल और हमेशा theta y is equal to theta r होता है क्योंकि जितने incident ray होगी उतना ही एंगल reflected होगा ये laws of reflection है भई when light strike के surface and bounce back it is called reflection बस ये आपको पता होना चाहिए कि जब एक surface पे light गिरती हो और bounce back हो जाती उससी को reflection बोला जाता है incident ray बताई थी मैंने जो IR बनाए ठीक है reflected ray जो reflect होती है वो normal हम एक perpendicular imaginary line draw करते हैं भई वो आपको देख लेना incident ray और reflected ray के बीच में ठीक है laws of reflection क्या है भई ये same i is equal to r अब इसमें देखो ये first point है इसका ये second point है दोनों याद कर लेना incident ray normal at the point of incident and reflected ray all lie in the same place ये तीनों सेम लाई करते हैं भई प्लेन में जो मैंने आपको बता दिया अब टाइप of reflection क्या होता है एक तो regular reflection जहां पर incident ray आ रही है और ये reflect हो रही है फिर incident ray आ रही है फिर reflect हो रही है incident ray रही है reflect हो रही है एक पैटरन फोलो किया गया है reflection from a smooth surface like that a mirror is called regular reflection when all the parallel reflection reflected from a plane surface are not parallel the reflection is known as diffused or irregular reflection अब जब भई जो rays होंगी जैसे मैंने भी बताया है कि जो incident ray है वो हर एक incident ray parallel नहीं है क्योंकि कुछ incident ray में reflected back हो रही है तो वो क्या है कि irregular reflection surface है अनिवन और unpolished surface है जो कि irregular reflection देगा ठीक है अब है image formed by plane अब image plane mirror से कैसे बनती है भई x-axis ले लिए आपने यहां पर और आपने यहां पर एक mirror रख दिया अब आपका object जो यहां पर है जो a b आपके यहां से आपने point ले लिए अगर आप यहां पर खड़े हो तो आपके यहां से दो vision निकल थे एक तो reflected हो जाती है रे लेकिन एक रे क्या होगी भई एक रे यहां पर incident होगी यहां पर incident होगी यहां पर reflect होगी लेकिन mirror में क्या होगी back side में उसकी imaginary line ड्रो करने पड़ेगी जहां पर हमारी यह a- image बनती है वह plane mirror में हमारी यहां पर image बनती है और यह सीधी होती है image ठीक है character sticks of plane mirror क्या होगी बई virtual and erect होगी ठीक है सीधी होगी image जो होगी हमारी size of equal size की होगी और जो behind the mirror बनेगी जैसे मैंने भी बताया है और literally inverted होगी means अगर आपने अपना अपने अपने अपना left hand उठाया है तो वह mirror में आपको right side दिखेगा वह था literally inverted dispersion of light देखो बई dispersion क्या होता है किसी भी चीज का किसी चीज पर जैसे रे के थ्रू अगर कोई चीज किसी surface पर टच कर रहे है और उसके बाद वह dispersion हो रही है अलग-अलग जगह पर उसको dispersion बोलते हैं अब dispersion of light क्या होगा बई जो spilting मतलब फैलना spilting of light into its constituent called dispersion of light मतलब light का फैल जाना ठीक है उसके अलग-अलग पार्ट में उसको ही हम dispersion of light बोलते हैं अब देखो वैसे तो एक normal white light होती होई लेकिन जब एक prism लेते हैं हम और उस पे जब white light स्ट्राइक करते हैं तो वह क्या है वह एक आपको seven colors प्रोवाइड करवाएगी ठीक है अलग-अलग color की वह एक फिनोमेना है कि light है वह डिस्पर्स हो गई है और हम इसमें white light लेते हैं कि formation of rainbow अब क्योशन आ जाता है कि जो rainbow का formation है वह किस से बनता है वह water droplet से बनता है और वाटर ड्रोपलेट कैसी होती है गधियर है spherical होती है spherical mirror mirror whose reflecting surface is curved मतला spherical mirror क्या होगा वही दो टाइप की होंगे एक convecx होगा एक concave होगा और उनका जो surface है वह कवग की फॉर्म में होगा ऐसे कवग की फॉर्म में होगा ठीक है तो देखो यह हमारा concave mirror है inverted और erect image देगा यह हमारा convex mirror है यह erect image देगा अब properties क्या है हमारी याद रखने हैं में properties concave की क्या है बई concave जो surface है वो curved होता है inverse इस साइड़ा से curved होगा और बाहर के साइड इसके surface जो है वो यहां से polished होगा और converging mirror बोला जाता है अब concave mirror को converging mirror बोला जाता है यह आपको पता होना चाहिए ऐसे question बन सकता है कि concave converging है या diverging है लेकिन concave क्या है converging है एक जगह पर आपकी जो सारी राइट वो converge हो जाती है convex क्या है यह curved outward है ऐसे curved है यह outward की तरफ ठीक है तो यह इसका polishing surface है और यह diverging mirror है मतलब ऐसे ऐसे diverged हो जाती है light use of concave mirror concave mirror का कहा कहा use होते पर आप torch में use करते हैं क्योंकि torch ही एक ऐसी है जब आप torch को लोगे तो आपको देखोगे कि आपको आप किसी चीज़ फोकस कर रहे हो तो आप क्या देखोगे उस पर वो सारी आपको vision करने में देखने मदद कर रही है तो वो एक conversion light produce करती है search lights होती है vehicle headlight होती है to parallel beam of light to get powerful parallel और concave mirror are used by dentist to see large image of teeth of patient अब आप से पूछ ले कि which type of mirror is used by dentist execution आएगा concave mirror is used by यह है यहां पर हमारा concave mirror ठीक है यह dentist के dentist use करते हैं यह concave mirror भाई अब है using saving mirror also इसका saving mirror में भी use होता है using concentrate sunlight to produce heat in solar furnace अब भाई जो solar होती है वहां पर भी आपको क्या होगा इसका use क्या जाता है जहां पर एक जगह पर converge हो जाए और जो sunlight है और उससे erect image देता है diamond image देता है आपको यह वाइडर फिल्ड ओफ व्यू आपको आप यह इसकी कवर्ड जैसे आउटवर्ड है तो यह वाइडर व्यू देता भाई इसलिए इसका व्यू यूज है हम vehicles में करते हैं ठीक है Convex mirror are used to at a blind turn and on a point of merging traffic to facilitate vision of both side traffic यह traffic light में भी यूज होता है यूज इन शॉप्स एज सेक्योर्टी मीरर और दुकानों पर भी यूज होता है सेक्योर्टी मीरर के जैसे तो आपको ऐसे continue आप अगर ये वीडियो देख रहे हो तो आपको क्या है ये questions ये तो आपको समझ नहीं है जो मैं समझा रही हूँ और इसके बाद हम करेंगे भाई obviously questions करेंगे questions प्रैक्टिस करेंगे तो आपको और अच्छे से clear होगा तो आप continue वीडियो को जरूर देखे लास्ट तक और complete देखे इसको और डिवाइस जो यूज करते हैं वो thermometer यूज करते हैं मेजरिंग टेंपरेचर टू टाइप्स का होता भाई क्लीनिक थर्मामेटर और लेब वाला क्लीनिक वाला तो कुछ common object के लिए यूज करते हैं अब रीडिंग थर्मामेटर कैसे भाई टेंपरेचर ओफ क्लीनिक थर्मामेटर होता है यह क्योशन आ सकता है डारेक थर्टिफाइव डिग्री सेल्सियस टू-42 डिग्री सेल्सियस और लेब वाला होता है भाई माइनस 10 डिग्री सेल्सिय यूनिट होती है हमारी यहां पर सेल्सियस नॉर्मल बोडी टेंपरेचर पूछा जाए 37 डेग्री सेल्सियस टेंपरेचर रीडिंग थर्मामेटर के लिए आपको कभी भी थर्मामेटर को क्लिनिक वाले थर्मामेटर किसी ऑपजेक का नहीं यूज करना चाहिए अधर देन हुमन बोडी अवोडिंग कीपिंग इन सेल्लाइट और नियर फ्लेम फ्लेम से और से दूर रखो इसको सी ब्रीज क्या है भाई सी ब्रीज एक फिनोमिना है जो कि कॉस्टिल एडियास के अंडर में होती है भाई इसमें क्या होता है डियूरिंग जब दिन होता है उससे में क्या होता है जो लैंड है वो हीट हो जाती है और फास्टर होती है दिन के टाइम पे और जो वोडर है वो बाद में होता है लेकिन जो एर ओवर दा लैंड है जो हवा है हमारी जो उसके कि बिनारे पे होती है विकम होटर एंड राइज अप तो बही अगर ऑविसली क्या है एक तो वह जल्दी गरम होती है और वहां पे जो आप देखोगे तो वह एर भी तो होटर ही आएगा आएगा आपके पास तो cooler air from the sea जो cool air sea की तरफ से आती है आपकी land की तरफ तो क्या होता है warm air from the land moves towards the sea तो जो warm वाली है वो sea की तरफ move कर जाती है तो complete cycle हो जाती है ये देखो अब गरम हवा तो जा रही है water की तरफ और water से आ रही है ठंडी हवा तो एक किया cycle ही होगी ना ये इसको sea breeze बोला गया है लेंड breeze क्या होता है बही जब शाम का टाइम होता है तो क्या होता है ये process reverse हो जाती है क्योंकि शाम के टाइम पे water cools down more slowly पानी तो आपका धीरे धीरे स्लो होगा जल्दी जल्दी cool हो जाएगी तो cool air जो लेंड की तरफ moves कर रही थी towards the sea अब वो क्या हो जाएगा और reverse हो जाएगा अब जो cool air है वो तो land की तरफ से जा रही है तो यह फिर से एक cycle process हो जाएगी लेंड प्रीज होता है अब देखो अब देखो आपके लिए इंपोर्टेंट है ऐसी तो होते हैं थोड़े से खट्टे होते हैं यह ठीक है सबस्ट्राइंस देट आर सोर्ट टो टेस्ट आर एसीडी की नेचर जो आपको लगे कि यह इसमें थोड़ा खट्टा पना रहा है तो समझ लेना वह एसीडी नीचर है अब गर्ड है लैमन है ओरेंज जूस है वीनिगर है यह सब एसीड हैं भई आपके बेस क्या होता है य जैसे बेकिंग सोडा है एंटा एसीड है कास्टिक लाइम है एक्जामपल याद रखना एक्जामपल ही आते हैं इंडिकेटर क्या है वह जो आपको बताए कि सबस्टैंस एसीडी है या बेसी की नीचर है ठीक है उनकी एसीडिटी और बिसीडिटी चेक करने के लिए जोता है और मोस्ट कॉमनली यूज़ इंडिकेटर है लिटमस सोलुशन और टर्मरिक पेस्ट एंचाइन रोज और रोज इंडिकेटर बिकम्स डार्क अब देखों जो रोज इंडिकेटर होगा वह डार्क पिंक हो जाएगा वह एसेडिक सबस्टैंस होगा अगर आप उसको डाल अगर आपके पास अगर आप उसमें टर्मरिक पेस्ट डाल रहे हो तो वह आपका चेंज कलर नहीं करेगा और बेस होगा उसमें तो जब कि जब आपका रेड कलर पहिए उनको निट्रल बोलते कलर का कौई उसमें इंडिकेटर का यूज नहीं होता बैस को एड कर देगा ठीक है क्योंकि आपने देखा है जब हमारे अंदर acid होता है हमारे body के अंदर और अगर acidity हमें हो जाती है तो हमें base का solution दिया जाता है ताकि हमारी जो acidity है वो control में आ जाए हमारे parents के दवारा तो वो दिया जाता है और अब आता है ant sting ant sting में कौन सा acid पाया जाता है या सकता है और इफेक्ट ओप दिस acid is neutralized by rubbing moist baking soda अगर पूछा जाए इफ यू आर बाइट by ant sting तो वो आएगा baking soda, sodium, hydrogen, carbonate अगर नाम है तो वो भी और calamans solution भी best माना गया है क्योंकि that contains zinc carbonate in digestion क्या होगे भई milk of magnesium important है magnesium hydroxide an anti acid used to neutralize the effect of acid producing in our stomach ये use होता है magnesium hydroxide milk of magnesium crop देखो दो टाइप की crop होती है एक तो खरीब crop एक रभी crop और आपको पता है ये जो करोप है अगर देखो अगर रभी crop है तो रभी एक छोटा नाम है तो जितने भी छोटे नाम है जैसे गेहू है चना है ये इस टाइप की किस में आ जाएंगे आपके ये रभी crop में आ जाएंगे और ये रभी है तो थोड़ा-थोड़ा समझ जाना कि ठंड के मोसम में होंगे ये और खरीब मतलब थोड़ा खराब-खराब जिजन में हो जून तो सेप्टेंबर गर्मी के टाइम से स्टार्ट हों वो है सोयाबीन पैडी और मैजे ये है और अभी crop that are grown in during winter जैसे अभी के टाइम पे अक्टूबर तो मार्च करेंगे वो क्या है बाई गेहू है हमारा चना है मतर है और सर्सो भी इसी में इंकलूड होता है फटीक है मस्टरड बैसिक प्रोड़क्षन प्रैक्टिस क्या करेंगे प्रेपे करेंगे अपनी सोयल को फिर बीज बोएंगे उसमें फिर उसमें फर्टेलाइजर करेंगे एरिकेशन करेंगे उसका और वीड से उन से बचाएंगे, हारवेस्ट करेंगे और स्टोर्स करेंगे अब जो फूड है हमारा जो ब्रेकडाउन होता है रिलीज करेगा वो हमारी सेल को एनरजी जो हम फूड इंटेक करते हैं वो और ये और लिविंग और गनिजम में होता है एक तो अयरोबिक होता है, एक एनरोबिक होता है जो ब्रेकडाउन है फूड का हुड वो प्रेसनस ओफ ऑक्सीजन में हो 切 काई ओल उर्गरिजम में होता है और ये क्या कार्बन डाहिच्सीड वोटर अनरजी को प्रोडेक्ट करता है जैसे किलकोस लिया अपने औक्सिजन की प्रेजेंस में हुआ CO2 प्लस वाटर प्लस एनरजी मिल गई आपको और इस्ट बैक्टिरिया हुमन यह एनेरोबिक होता है जो अपसेंस ओफ ऑक्सिजन हो तो गुलकोस है विदाव टू करोगे तो क्या होगा एलकोहल होगा आपको बस यह याद रखना है विद तो हमारी मसल सेल्स को एनरजी प्रोवाइड होती है दिस लेड टू अक्विड़िशन ओफ लेक्टिक एसिड डैट कोज मसल स्क्रेम्स अब एक लेक्टिक एसिड होता है जब हम जादे से साइज कर लेते हैं तो यह कॉस करता है मसल स्क्रेम्स को पेनिन बोडी ठीक है कर रहे हो तो कर चुके हैं दो टाइप से होते हैं मैटल और नोन मैटल मैटल कौन से होंगे भई कैमिकल और फीजिकल पॉपर्टि से हम इनको डिस्टिंग्यूस करेंगे मैटल कौन से होंगे भई फीजिकल में इनका शाइनिंग सर्फेस होगा ठीक है जैसे आइरन है आइ प्रिसे अर्डाशैम एक्सेप्शन है यह हाड नहीं होतें इनको बाई नाइम भी कट कर सकते हो ठीक है मैले बल होते हैं मैले । शो करते हैं agrad मैलेबिलिटी क्या होती है जब आप इनको एक हैम करते हो हैमर के थुरू आप इनको कूटते हो तो यह एक पतली शीट थिन शीट में कनवर्ट हो जाते हैं जैसे कि आपने देखा है कि आपने आईरेन की जो चदर देखिए टीन देखिए वह क्या है मैलेबिलिटी शो करा के ही होती है डक्टिलिटी क्या होती है डक्टिलिटी होती है कि वायर में कनवर्ट कर देना अब गोल्ड इस दे बैस्ट एग्जाम्पल होफ डक्टाइल मैटल क्योंकि गोल्ड का जो तार है वन ग्रैम का जो तार है भई हम सोरी वन ग्रैम जो सोना ले बनाएगा अबनाएगा अलूमीनियम लिया आटो के साथ कर दो अलूमीनियम ऑकसाइड ही तो बनाएगा इस बनाएगा लेकिन इसने बेस फॉर्म कर दिया एसने फरम कर दिया थीक है और sodium और potassium react with O2 so keeping kerosene यह भी क्योशन आता है कि जो sodium और potassium है वो ज्यादा reactive होते हैं oxygen के साथ तो उनको kerosene में रखा जाता है magnesium, aluminium, zinc or lead form this layer of oxide when kept open यह एक oxide के layer form कर लेते हैं जब वो open में रखे जाते हैं reaction of metals with water, metal produced metal oxide plus H2O reaction with water यह cold water के साथ magnesium react नहीं करता है आपका आपको याद रखना है aluminium, zinc, iron don't react with H2O यह भी react नहीं करेंगे बट react with steam बट steam के साथ react कर देंगे जैसे यहां पर कर दिया अब आगे non-metal यह भाई three state में पाए जाते हैं generally solid, liquid or gas at room temperature iodine एक non-metal है लेकिन उसकी जो surface जो शो कराएगा वो लश्चर पॉपर्टी शो कराएगा carbon है भाई उसके allotrop है मतलब वो different form में exist करता है और diamond is a hard and graphite good conductor यह पता होना जिए diamond hard होता है और graphite good conductor of electricity होता है metal non-metal का difference देख लो hard होते हैं, lusher होते हैं, soft होते हैं, malleable होते हैं यह नहीं होते यह sonar भाई एक sound produce करेंगे जब इनको hammer के थुरू आप hit करोगे तो good conductor है, poor conductor है यह react with O2 करेंगे भाई यह नहीं करते और reaction with acid देखो, जब metal dilute acid के साथ आप करोगे तो metal salt plus H2O मिलेगा जब metal dilute acid के साथ किया तो जो H2O आएगा वो भाई एक pop sound आपके create करेगा तो यह भी आपके लिए important है, mark कर लो S2 does not evolve in case of HNO2 as it strong oxidizer agent और HNO2 के साथ नहीं होगा भाई यह, it oxidize O2, वो oxidize करतेगा O2 को copper does not react with acid like dilute, S2, SO2 and HCl, copper नहीं react करेगा भाई इनके साथ Aquaresia क्या होता है भाई, Aquaresia होता है freshly prepared concentrated HCl and concentrated HNO2 in 3 ratio 1 में हो, it can dissolve even gold and platinum अगर question आजाए gold and platinum को कौन dissolve कर देता है तो Aquaresia 3 ratio 1 में होता है, उसमें HCl और HNO2 concentrated होता है reaction with base, metal react with base to produce H2 gas, जो metals base के साथ reaction करते हैं, जैसे HNO2 के साथ कहता है, तो H2 gas release करते हैं, pop sound आता है और यह complex होती है, electricity देखो, एक तो भाई, बिजली क्या होती है हमारी, या तो कुछ conductor से, कुछ ऐसे element होंगे, जो good conductor of electricity होंगे कुछ ऐसे होंगे, जो poor conductor of electricity होंगे, अब material वी चलाओ, electric वो तो भाई, conductor good होगा, और जो नहीं करेगा, वो poor होगा, definition तो है अब देखो, यह main यह है, lemon juice है, वो good conductor है, vinegar good conductor है, यह solution, salty water, tap water, क्योंकि इन में ions present होते हैं, जो कि charge carrier होते हैं, और यह सारे poor conductor है, केरोसीन, honey, vegetable, distilled water, coal तार, यह poor conductor है, ब्लेड आगया भई, बायो आगया फिर से, ब्लेड क्या है, fluid connective tissue है, और इसमें क्या होता है, एक तो solid component होते हैं, blood corpus, corpus, liquid component plasma, अब RBC होती है, blood platter होती है, WBC होती है, अब देखो, RBC तो क्या होती है, जो हमारी carriers करती है, gas, ठीक है, और O2, contain, HB, impart red color to blood, ठीक है, hemoglobin होता है, जो red color show कराता है, और blood platelets क्या है, helping blood clotting, यह helping करते हैं, blood clotting में कर चोट लग जाए, तो, WBC क्या है, यह आपको, एक तरह से, आपकी क्या होती है, antibodies होती है, antibiotics होती है, आपकी, जो कि आपकी, आतम, जो, रोग की जो शमता होती है, खुद की body की, उसके लिए useful होती है, यह yellow color fluid contain 90% water and 10%, यह plasma protein है, और यह inorganic minerals है, blood vessels, एक तो arteries होगी, events होगी, arteries क्या होगी, जो आपका oxygenated blood, heart to body, देखो, heart to body, जो करेंगी, carry करेंगी, oxygenated blood, except pulmonary artery, ठीक है, pulmonary artery नहीं होगी, इसमें, और यह deoxygenated blood करेंगी, यह करेंगी body part to heart, ठीक है, यह एक process है, भई oxygenated तो जाता है, heart to body, और deoxygenated जाता है body to heart, इसमें pulmonary vein include होती है, also called distributing vessels, और यह thick होती है, elastic होती है, deep-sitted होती है, यह collecting vessels होती है, थिन होती है, spherical, superficial, और compared होती है, ठीक है, transportation in plants, there are two main conducting pathway in plants, एक तो जाइलम के थरू, एक फोलियम के थरू, जाइलम क्या है भई, carries water and minerals from the roots to other part of, यह roots से water लेता है, और minerals लेता है, और plant के other part तक पहुँजाता है, जाइलम, no energy used, कोई energy used नहीं होती, फोलियम क्या है भई, यह photosynthesis मतलब आपकी sun से इन से लेके, leaves to other parts पहुजाता है, leaves से आपके other parts में जाता है, और ATP energy used होती है, tryphosphate something होता है, transpiration is the process of loss of water as vapor, aerial parts of plant, अब आगे glands, hormones and functions, इनके pituitary gland आजाए भई, यह growth hormone होता है, regulate growth करती है, functioning of endocrine को control करती है, thyroid, thyroxine hormone होता है, metabolism rate को control करता है, और balance करता है, ग्रोथ को, अब आगे पैराथ होर्मोन होता है, इसमें control calcium balance को करता है, पैराथ होर्मोन, adrenal होता है, adrenal line, prepare body for emergency के लिए होता है, pancreas में insulin hormone होता है, यह glucose level को करता है, test में testosterone होता है, यह development of male reproductive system होता है, ovaries में estrogen और progesterone यह ladies में मिलता है, यह gents में मिलता है, control growth and development of female reproductive, तो यह आपका, जो मैंने main main है, वो आपका करा दिया है, आपके exam के लिए, तो आप अच्छे से इसको prepare कर लो, और इसको prepare करने के बाद, पैड़ा कोजी का एक छोटा सा session लेंगे, आप प्लीज वीडियो को जितना हो सके इतना share करतो इसको, पैड़ा कोजी का session लेने के बाद, हमारा जो questions है, हम वो इसके questions करेंगे, around 100 plus questions कर लेंगे न, तो आप ये सोचो कि आप इसमें around 30, आप इसमें score कर सकते हो, ठीक है, so thank you so much for watching this video, see you soon.